नमस्कार दोस्तों इस वीडियो के जरी हम आज बहुत ठीकी के एक बहुत ही रोचक पाठ का अध्यान करेंगे वह पाठ है प्रकाश और उसका परावर्दन प्रकाश जैसा कि हम सब जानते हैं बहुत जरूरी है हमारे आसपास की चीज़ों को देखने के लिए इससे हम किताबे देख सकते हैं मेज देख पाते हैं आसपास की लोगों को देख पाते हैं और अगर प्रकाश ना हो तो चारो तरफ अंधेरा ही अंधेरा होता है प्रकाश के परावर्दन के नियम का उप्योग हम अपनी दिंचर्या में बखुवी करते हैं चाहे वो अपने सर के पीछे के बालों को देखना हो, दो दर्पनों को उप्योग करके, या फिर अपनी गारियों में लगे शीसों से पीछे से आने वाली गारियों को देखना हो. आईए अब प्रकाश के परावर्तन के पीछे के मिलने को समझें, जैसा कि आप देख रहे हैं, एक टॉच से प्रकाश की किरने एक दर्पन पर आपतित हो रहे हैं, और फिर टकराने के बाद परावर्तित हो जाते हैं, तो वो कौन जो इस अविलम और इस आपतित प्रकाश की किरन के बीच बन रहा है इसे हम कहते हैं आप्तित कौन और वो कौन जो परावर्दित किरन और उसी अविलम्ण के बीच बन रहा है उसे हम कहते हैं परावर्दित परावर्दित कौन अगर हम आप्तित कौन को आई से लिखाएं और परावर्दित कौन को आज से लिखाएं तो एक समतल दर्पन के लिए आई इस इक्वल टू आज आई हमेशा आज के बरावर होता है अखाथ जिस कोन के साथ किरने आप्तित होती है उसी कोन के साथ किरने परावर्दित भी हो जाती है दसवी कक्षा में हमें गूरियों दर्पनों से प्रकाश के परावर्पन के वाले में बढ़ना है इस चित्र में यह जो दर्पन है इसे हम अवतल दर्पन कहते हैं अवतल दर्पन और इसको उतल दर्पन कहते हैं उतल दर्पन आप जैसे देख रहे हैं अव्तल दर्पन में उप्तक्राश्ट की तिरने हमेशा अव्तल भाग की और आती हैं और उप्तल दर्पन में तक्राश्ट की तरफ आप उठेने चाहिए हम इसे एक बहुत साधारन तरीके से भी समझ सकते हैं एक चम्मच जितर से उसमें क्योई चीज रखी जाती है चम्मच में जैसे कि चम्मच में हम जो चीनी उठाते हैं जिस भाग से हम चीनी उठा पाते हैं उस भाग को कहते हैं अवतल भाग और जिस भाग नीचे की उठाता है उसे हम कहते हैं उतल भाग तो यह जो चम्मच है अगर यह बहुत अच्छे से पॉलिष किया हुआ है बहुत चमकदार चम्मच है तो इसमें हम अपनी खुद के चेहरे को भी देख पाएंगे तो जैसा कि यहां एक चित्र में दिखाया जा रहा है कि आगर आप चम्मच को अपने चेहरे की योर करके पकरके रखें और दोनों दो तरीवें से एक बार अवदल भागो एक बार पुद्चल भागो तरफ से तो आपको अपना चित्रा दिखाये और दोनों चेहरों में गुलें आप देखते हैं अवदल दर्पन से संसा काकाश का परावर्त गयाँ तो ये दर्पन जो हम देख रहे हैं दोसको ये एक अवदल दर्पन है और जब भी अवदल दर्पन से के सामने समनांतर प्रकाश की किरने आती है समनांतर प्रकाश की किरने किस के समनांतर अपने मुख्य अक्ष के मुख्य अक्ष यह मुख्य अक्ष है दोस्तों तो इस मुख्य अक्ष के समनांतर जो भी प्रकाश की किरने आती है वो फोकस की ओर केंद्रित हो जाती है लिखाया है दोस्तों ये सी को कहते हैं center of curvature अर्थात वक्रता केंद्र यह वक्रता केंद्र यह बतला रहा है दोस्तों कि यह अवतल दर्पन जिस भी वरे से गोले का अंच होगा उस गोले का केंद्र कहां पर तो यह सी उसका केंद्र है इस दूरी को यह दूरी दोस्तों अगर मैं इस बिंद्र को जो कि अवतल दर्पन पर है पी से दिर्खूंँ तो यह पी और एफ यह दूरी है इसको हम कहते हैं इसको हम दिखा सकते हैं small f से जिसको हम कहते हैं focus दूरी फोकस दूरी तो पी एफ इस इक्वल टो स्मॉल एफ और यह एक धान देने वाली बात है दोस्तों कि जिक्टी लंबाई पी एफ की होती है उतनी ही लंबाई सीफ की भी होती है अर्ठाथ यह एफ पी और सी का मध्य विंद्र है तो हम ऐसा लिख सकते हैं दोस्तों कि पी एफ इस इक्वल टू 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 इन्टू पी एफ और अगर इस पी एफ को हमने small c से दिखाया और पी एफ को small f से जा साम ताहरे दिखा चुके हैं तो f इस इक्वल टू सी बाइ टू ऐसा हो जाएगा यह स्मॉल सी जो मैं लिखता हूं दोफ्तों यह स्मॉल सी यह दूरी है यह इस दूरी को कहते हैं स्मॉल सी और इस और नाम मैं बता हूं आपको तो इसको हम कह सकते हैं वकृता तृज्या तो यह स्मॉल सी वकृता कृजिया है देखें तो आगे जब भी मैं वकृता कृजिया बोलूं तो उसका अर्थ होगा दूरी पी और सी के बीज़़दी आईए अब सीखते हैं कि अव्दल दर्पन में तत्यविंब को कैसे बनाएं तो यह जो दर्पन यहां हम देख रहे हैं यह अव्दल दर्पन है यह बिंदू जिसको हम फोकस कह रहे हैं और यह विन्दु जिसको हम Princeton of curvature अर्थात वक्रता केंद्र कहे रहा है तो मैं एक वस्तु वक्रता केंद्र से परे रख रहा हूँ इसको मैं नाम देता हूँ A, B तो यह जो वस्तु है वो वक्रता केंद्र से परे है तो इस वस्तु से पहुत सारी किरन निकलेंगे ते जो कि हर दिशांत में जाएंगे पर हमें बस दो किरनों को लेना है इसमें से पहली किरन इस मुख्य अक्ष के समनांतर चानी है मुख्य अक्ष के समानांतर और हम जानते हैं कि कोई भी तिरंद मुख्य अक्ष के समानांतर जाती है अवतल दर्बन से ठकराने के बाद फोकस की और केंडरित हो जाती है तो फोकस की और इसको हमने मोर दिया दूसरी जो रेखा हमें लेनी है दूसरी रेखा हमेशा आप वक्रता केंद्र से होगे गजारेगे वस्तू और वक्रता केंद्र से गजारने है तो यह दरपंस अप्तल दरपंस से टकराने के बाद वापस सिद्शाना हो जाएगी यह चो विंदू है दोस्तों जहाँ पे यह दोनों किरने आपस में टकरा रही है आपस में मिल रही है यहाँ पे हमें उस प्रतेविंग की जग्र में लेगी तो यह यह डैश और यह बी डैश तो यह प्रतेविंग जो बंदा है वो उल्टा है और वास्तविक है क्योंकि यह तो ये एक तरीका है जहां से हम देख सकते हैं कि अबसल दर्पन में कैसे प्रतिविंब बनता है इस सारणी के माध्यम से समझाने कोशिश की जा रही है कि वस्तु की इस ठिकी कहां हो तो उसका प्रतिविंब कहां और कैसा बनेगा तो अबिया की जो हमने एक प्रतिविंब बनाया है जो सी पर चाचा करते हैं हमने वस्तु को सी से परे रखा था तो उसका प्रतिविंब एफ और सी के बीच में बनता है और उसका साइज अर्थात उसका आकार छोता होता है वस्तु से जबकि वस्तु की प्रकृति वस्तु न अलग अलग जब हों पर जैसे C पर, C तथायब के वीच, F पर, P तथायब के वीच या अनंत पर रखते हैं तो इस सारणी से हमें ज़र पता चल सकता है कि उसका प्रतिविंब कहां बनेगा आप इस सारणी को याद कर सकते हैं क्योंकि यह बहुत महत्रपूर्ण सारणी है आईए एक और पतिविंब बनाने की कोशिश करते हैं यह हमारा फोकस है, यह हमारा वकता केंड़ इस वार हम वस्तु को इस पोल और फोकस के बीच में रखते हैं तो वस्तु यहां है, जासा कि हमने पिछली बार भी किया था कि इस वस्तु से बहुत सारी किरन निकलेंगी पर हमें बस दो ही किरनों का ख्याल रखता है पहली किरन जो इसके मुख्य अक्ष के सामानांतर जाती हुई दर्बन से तकराए और कोई भी किरन जो मुख्य अक्ष के सामानांतर जाएगी, वो तकराने के बाद फोकस की ओर मुर जाएगी फोकस की ओर केंद्रित हो जाएगी, तो हमने उसको फोकस की ओर मुर जाएगी दूसरी किरन जो हमें लेनी है दोस्तों वो है वस्तु से निकलकर वक्रता केंद्र तक पहुचने वाली यह हमने वस्तु से निकालकर वक्रता केंद्र को मिलाने वाली एक किरन बना ली पर हम देख रहे हैं दोस्तों कि यह दोनों किरने आपस में कभी टकराएंगी ही नहीं ऐ तो अब क्या कर सकते हैं तो इस केस के लिए ऐसे परिस्थिती के लिए हम लाइन को दोनों किरनों को पीछे की और बढ़ाते हैं तो इस ग्लू कलर की लकीर को जब हम पीछे की और बढ़ा रहे हैं, किरन को जब हम पीछे की और बढ़ा रहे हैं, तो ये दर्पन से टक्रा गए, और टक्राने के बाद ये फिर से बापस लोता है, पर जब इसको हम तूटी हुई लकीर से और पीछे की और बढ़ाने की कोश जा रहे है, इची तरह हमें इस लाल रंग की किरन को भी पीछ ही कोसिस करते हैं तो ये एक जगा कठी भी त्रतीत कोगे, और वो जो जगा कठी भी त्रतीत को रही है वो जगा पे त्रत्यवैम्द बनेगा तो अगर ये A और B वस्तु है तो, A dash और, B dash प्रतिविम्ग बन रहा है. और जैसा कि हम देख पान रहे हैं, प्रतिविम्ग वस्तु से बरा है, और प्रतिविम्ग आभासी है जो कोड़ते हैं, यह प्रतिविम्ग कालपनिक है. क्यों? क्योंकि यह वास्तविक किर्णों पर तगराव से नहीं बना है बलकि यह बनता हुआ प्रतीत हो रहा है और वो भी कब जब कोई रेक्ती यहां से इन दोनों किर्णों पर देख रहा है तो उसे ऐसा प्रतीत होगा कि इस दर्पन में इस वस्तु का प्रतिजंद इसके साइज से बरा इसके आकार से बरा बन रहा है पर वो वास्तविक प्रतिजंद नहीं है तो इस तरह से हमने सीखा कि अवदल दर्पनों में कैसे प्रतिजंद को बना सकते हैं आप खुद भी प्रेपन कर सकते हैं वस्तु की जगह बदल के पर हमेशा याद रखें हमें हमेशा दो किरनों का ख्याल करना है एक किरन जो मुख्य अक्ष के समानांतर जाती है और दूसकी किरन जो वस्तु से निकल कर वक्रता केंडर अर्थाद सी से होते ही किज़ती है और इन दोनों किरनों के सकराओ बिन दूस पर ही हमारा प्रक्तेवन बनता है यहां हम देख सकते हैं दोस्तों कि जो वस्तु को अलग अलग जगहों पर रखा जा रहा है तो उसका प्रतिवन कहां बन रहा है जैसा कि इस भाग एम दिखाया जा रहा है कि जब वस्तु अनन्त पर है तो अनन्त से आने वाली हर प्रकात की किरन मुख्य अक्षिते समानान पर ही होते है तो सभाविक है कि टकराने के बाद वो पिरने हमेशा फोकस पर जाके मिलेगी तो अनन्त पर रखी वस्तु का प्रतिवंद फोकस पर बन रहा है उसी तरह B में जैसा कि हमने खुद बनाया जब वस्तु वक्रता केंदर से परे हो तब उसका प्रतिवंद C और F के बीच में बन रहा है तीसरे केस में जब वस्तु को वक्रता केंदर पर ही रख दिया गया वक्रता केंदर पर ही रख दिया गया तो उसका प्रतिवंद भी वक्रता केंदर पर ही बन रहा है जो की साइज में आकार में उड़ना ही बरा है जितना वास्तविक वस्तु का आकार है D में जब वस्तु को C और F के बीच में रखा जा रहा है तब वस्तु का प्रक्तिविंब वास्तविक तो बन रहा है पर C से परे बन रहा है और उल्टा की बन रहा है इ में जब वस्तु को फोकस पे रखते हैं तो वस्तु का जो प्रतिविंब है वो अनंत पर बनेगा देखते हैं आप इसको खुद से भी बनाने भी कोशिश कर सकते हैं जाता कि मैंने आपको पिछले स्लाइड में बता रहा है एफ जो केस है दोस्तों उसमें हमने अभी अभी देखा कि जब वस्तु को पोल और फोकस के बीच में रखते हैं तो उसका प्रतिविंब आभासी बनता है और वस्तु से बड़ा बनता है आईए अब समझते हैं उत्तल दरपनों से प्रकास का परावर्दन कैसे होता है तो उत्तल दरपन में भी मुख्य अक्ष यहीं है जैसा आउतल दरपन में होता है मुख्य अक्ष को कहते हैं जो ओल यहां पे और वोकस और वकताथ कीज़िया को मिलाने वाली किरने आपर यह भी वुक्ष किन में होना चाहते हैं यह दूसरा यह भाग जो है इस दर्पन का वो वो कालिक किया हुआ है इधर प्रकाश की तिरने नहीं आ सकती तो हर प्रकाश की प्रवर्तित हो रही है हई बीपृत दिश्च्ञाम वहीं पर जब उस उस परावर्थित करन को पीछे की और बढ़ाएंगे तब यह फोकस की difficulty दिखाई ने प्रतीध को यह एक काल्पनिक सोच्छ है वास्तरिकता नहीं है यह काल्पनिक तक तुके से मैं इस किरण को पीछे की और बढ़ा रहा हूँ, दर्बन के पीछे की और बढ़ा रहा हूँ तो यह फोकस की और केम्वित होते ही की वक्तते जएकि मेंने हक bench सी से बिखाया है यह जो फोल और फोकस की बीछकी दूरी है, यहाँ पर इसको भी focus कहता हूं उसी तरह यह है जिस तरह से हमने अब्तल दर्पन में देखा था आईए अब देखते हैं कि उत्तल दर्पन से कैसे किसी वस्तु के प्रतिवन्ब को बनाया जा सकता है तो हम वस्तु को इस उत्तल दर्पन के सामने रखते हैं माना कि यह एभी वस्तु है तो जैसा कि हमने अब्तल दर्पन में किया था दोस्तों प्रतिवन भू बनाने के लिए वैसा ही यहाँ भी करेंगे चुकि यहाँ ते बहुत सारी प्रकास की किरने निकल रही हैं पर हमें वस दो प्रकास की किरनों को ही लेना है एक प्रकास की किरन जो की समनांतर जादनी चाहिए मुख्य अक्ष को पर यह जब तकराएगी यह समनांतर किरन जब उत्तल दर्पन से तकराएगी तो यह दाहिनी और नहीं आतकी दो क्यों? क्योंकि यह भाग तो कालिक किया है तो यह दाहिनी और नहीं आएगी यह टकरा करके वापस चली आएगी पर आप जब इसको वापस मुरें तो इसका जरूर थेयाल रखें कि उस वापस मुरे भी रेखा को जब सीधी दिशा में पीछे की और बढ़ाएं तो वो फोकस से होके बिज़रने चाहिए दूसरी किरन जो हमें लेनी है दोस्तो वो वस्तु से निकलती हुई वक्ता केंद्र तक भूशनी चाहिए तो हम कोशिश करेंगे मिलाने की पर जैसे ही हम यहाँ पहुँचेंगे यह जो किरन है वो उप्तल दर्पन से टकरा जाएगी और बापस लोट जाएगी पर जब आप उस वापस लोट वी करन को भी पीछे की और बढ़ाएगे तो वो वक्ता केंद्र से होकर बुजानी चाहिए यह जो टकराव बिंद्र मिला है यह टकराव बिंद्र में बताता है कि प्रतिविंब कहां पर बन रहा है तो यह एडस बीडस मैंने लिखा है उस प्रतिविंब को जो की वस्तु से छोटा है और काल्पनिक क्यों क्योंकि यह वास्तवी किरनों के मिलने से नहीं बना बल्कि यह बना है एक आबहासी किरनों के मिलने से तो यह आखोस तो दिखेगा जब भी कोई व्यक्ती इस दशा से उस प्रतिविंब को देखने ही कोशिश करेगा तो वो प्रतिविंब उसे दिखेगा जो की इसका आगार वस्तु से छोटा होगा पर वो एक वास्तविक प्रतिविंब नहीं है वो एक काल्पनिक प्रतिवि गई है और आई और आई डैस उससे बना हुआ प्रतिगंब है जो की फोकस और पोल के बीच में बन रहा है जिसका आकार भी वस्तु से छोता है तो यहां भी वही किया गया है दोस्तो एक किरन जो की समनांतर आ रही है जो की मुड़ जाती है विप्रीद्द सामे पर जब उसी किरन जो ली गई है दोस्तो वो सेंटर अपकर वेचरण थाट सी सी से होगसी जारी गई है और जो दोनों का टकराओ विंदू है उस टकराओ विंदू पे यहां पर वस्तु के टक्राओ विंदू को बना दिया जया तो यहां भी हम देख सकते हैं आई यह अब कुछ महत्व महत्रपून सूत्र देखते हैं तो पहला सूत्र है दर्पन सूत्र जो की होता है 1 by B plus 1 by U is equal to 1 by F यह एक बहुत महत्रपून सूत्र है दोस्तों आई अब देखते हैं कि इसमें B, U और F क्या है तो F तो आपको पता है कि F focus दूरी है किसी भी दर्पन की तो अगर यह एक दर् है तो इसमें यह इसकी मुख्य अक्षर इसका मुख्य अक्षर वाली ती यह F और वह C तो मान लिजे कि हमने मान लिजे कि हमने यहां पर वस्तू को रखा है तो जो पूल से जो पूल से इस वस्तू की दूरी है उसको हम तहते हैं U और मान लिजे इसका प्रतेवा में यहां इस दूरी को कहते हैं इस दूरी को कहते हैं भी पोल से प्रतेविम्दिक की दूरी को कहते हैं भी और पोल से ही इस वस्तु की दूरी को कहते हैं यू और एफ तो आप लोगों को पता है कि एफ कहते हैं पोल से फोकस की दूरी को तो ये जो दर्पन सुत्र हमने यहां लिखा यह बहुत ही महतफ़ून दर्पन सूत्र है इसे आद याद करें दूसरा जो सूत्र है वो है आवर्धन सूत्र आवर्धन अर्थात की जो दर्पन है वो किसी भी वस्तू को कितना बरा या कितना छोटा दिखा सकता है तो अगर आवर्धन एक से कम है तो वो छोटा और अगर आवर्धन एक से जादा है तो इसका मतलब वो वस्थे के उसकी आकार से बरा दिखाए रहें कि उसकी छाया बनेगे जसके की वो उसकी आकार से बरी बनेगी अगर आवर्धन एकसे जादा है कि तो हम लोग आवर्धन को h-by h और जो की जहाँ h- पतिविंद की इंचाई है तो आवर्धन को हम लिखते हैं एक बतिक के रूप में h-by h जिसको minus by u भी लिखा जा सकता है आप इसको भी याद करें ये भी एक बहुत महदोगून सुत्र है अब आएए दोस्तों परिचित होते हैं चिन्ह परिपाटी से तो चिन्ह परिपाटी बहुत ही महदोगून जरिया है एक प्रश्न को खल करने का प्रकाश आपका जो ये चैप्टर है आपका जो हमारा पार्ट है दकाश और सपरवर्थन उसके अंदर तो देखते हैं कि ये चिन्ह परिपाटी क्या है तो ये M और N ये जो है हमारा दर्पन है ये M हमारा दर्पन है तो और ये X डैश और X X जो है वो मुख्य अक्ष है दर्पन का तो मुख्य अक्ष के ऊपर मुख्य अक्ष के ऊपर की दिशा में कोई भी दूरी अगर हम नापते हैं ऊपर की दिशा में तो वो धनात्मा होता है पोजटिव होता है और अगर उसी मुख्य अक्ष के नीचे की ओर कोई दूरी नापी जया तो वो रिनात्मा परठाद डूसरी ध्यान देने वाली बात यह है दोस्तों कि अगर कोई भी दूरी हम पोल से ले रहे हैं और हर बु त लो कि हम अबतिो प्रा काश की दिशा के वीटूरी विटा और जब किसी दूरी को पोल से प्राक्थ के आपने की दिशा में हम नापा जा रहा है यह दीको आई और और या ऑन ओर इसको ले रहे हो फार्षात दढातमक दूरी है तो यहां पूरी तरीके से हम छिन्ह-परिपाती को एक ही चित्र के अंदर देख सकते हैं कि ऊपर ली हुई दूरी वोजटेव होती है धनात्मक होती है नीचे ली गई दूरी धनात्मक होती है पोल्स से वाई और ली गई दूरी वाई और अर्था ठमेशा आप समझे आपति किरन की जिसा में हिन ली गई दूरी मापी गई दूरी धनात नुख सकती तो यह है चिंज परिपाशी हम इसका उपयोग करके बहुत सारे प्रश्णों का हल कर सकते हैं आईए दोस्तों अब एक प्रश्ण हल करते हैं इस प्रश्ण में कहा गया है किसी आटो मोवाईल के पीछे का दृश्ण कोई गारी जैसे बस, ट्रक, ट्रैक्टर कुछ भी किसी automobile में पीछे का द्रिश्य देखने के लिए उपयोग होने वाले उत्तल दर्पन की वक्रता त्रिज्यार थाथ सी रेडियस अब करवेचर तीन मीटर है यदी एक बस इस दर्पन से 5 मीटर की दूरी पर है तो प्रतिविंब की स्थिती प्रतिती तथा साईज ग्यात करें इस्थिती मतलब की फिर्च्छती मतलब वह वास्टवित अलँटा है और साइज अर्थात वह वस्तू से चोटा अथवा बरा है तो यहां से हम कुछ चीजह जो ग्याद कर सकते हैं वह यहनु वक्तता त्रज्याि यहां मैंनो उसको आर्ट से दिखाया है वक्तात रजय तीन मीटर है और इसको पॉजिटिव धनात्मक लिया है हमने बिम्ब दूरी अर्फात वस्तु की दूरी यू और जो की रिनात्मक है रिनात्मक पांच मीजर देखते हैं क्यों मैंने हर रिनात्मक लिखा उसको दोस्तों एक उच्तल धर्पन verdampal बना सकते हैं यहां हमने उत्तल धरपन डखा सवघा और कि अच्छा रहे हैं अब देखते हैं कहा जा रहा है कि वक्ता neuen मीटर है यहां आर इसको यह हम से क्योंने हैं तुम इदिखते हैं यहां इसको आर्से ही दिखाते हैं यह वक्तत रिजया हम हमेशा पोल से जब इधर की ओर दूरी मापेंगे तो यह दूरी प्रकाश के किरन की दिशा की दूरी में है प्रकाश की किरन की दिशा के जैसी ही है तो यह दूरी धनात्मक है पोजिटिव दूरी है अगर कोई दूर यानि कि वस्तु की दूरी वस्तु देखे दोस्तों वस्तु कहीं यहां रखी होगी तो यह वस्तु है और वस्तु की दूरी को जब पोल से नापेंगे तो हम में प्रकाश की दिशा के वीपरीद दिशा में जाना परेगा तो यह दूरी तो यह दूरी चुनात्माग है इसलिए यहाँ इसको माइनस पांच मीटर लिए प्रतिव्यंब दूरी भी है हमें निकालनी है दोस्तों प्रतिव्यंब की उच्छाई हम ग्याद करना चाहते हैं उसका साइज ग्याद करने के लिए अब देखिए दोस्तों फोकस दूरी हम निकाल सकते हैं फोकस दूरी हमेशा वक्तता प्रिज्या के आधी हती है तो 3 बटे 2 is equal to धनात्मक एक दसमलाव 5 मिल्टे है हमें पता है हमने अभी अभी ये सूतर देखा 1 by B plus 1 by U equal to 1 by F यहां से हम यह भी कह सकते हैं कि 1 by B equal to 1 by F minus 1 by U बस इसको आप अदला बद्ली कर दें इसके दोनों तरफ वराबर के दोनों तरफ तो आप इसको पालेंगे यहां से जब निकालेंगे दोस्तों तो वी जो है बी अर्थात प्रतिविंब दूरी हमें मिल जाएगी धनात्मक एक दसमलाव 15 मीटे और आवर्धन आवर्धन हम की निकालना चाहते हैं ताखि हम उसका साइज निकाल सकें तो आवर्धन का पर्मुला अभी अभी हमने दे इस इक्वल टू माइनस भी वाइए उसको हम यहां पर इतना लिख सकते हैं बस आप उन सारी जो आपको द्रविमान मिला था उपर में भी का यू का उसको बस आपको यहां पर रख देना है तो इस तरह से आपको आवर्धन मिलेगा प्लस जीरो दसमलो दो तीन यह जीरो द दोस्तो कि जो प्तेवेंद है वह वास्तविक वस्तु से इतना गुणा चोटा है या वास्तविक वस्तु का इतना गुणा है अर्थात अगर वस्तु AB size का है AB उतना बरा है तो इसका प्रतेवेंब बनेगा 0.23 गुने AB इस प्रश्ण में दोस्तों वस्तु का आकार नहीं दिया है वस्तु का size नहीं दिया तो उत्तर लिखने के लिए हम ऐसा लिख सकते हैं कि प्रतेवेंब का आकार वस्तु के आकार का 0.23 गुना है तो इस तरह से हमने देखा दोस्तों कि प्रतेवेंब की इस थिती अर्थात V प्लस 1.15 हमें मिला तो हमने इस थिती इस पस्ट कर ली वस्तु की प्रकृती हमें इस प्लस साइन इस धनात्मत चिन्ह से पता चलती है यह बतलाता है कि वस्तु अपनी प्रकृती में उल्टा है अगर ये minus होता तो हम कहते वस्तू अपनी प्रतिती में सीधा है तो यह plus sign है अबतला रहा है दोस्तों गे वस्तू जो प्रतिविंब है वो उल्टा है प्रतिती में और size चुकि यहां वस्तू का खुद नहीं दिया तो हमने क्या क्या हमने आवर्धन निकाला है और ये कहा है क कि जो प्रतिविंब है वो वस्तु के आकार से का इतना गुणा है तो इस तरह से हम इस प्रश्न को हल कट सकते हैं तो इस कक्षा में इतना है अगली कक्षा में हम देखेंगे प्रकाश का अपवर्तन और इससे फिर हम कुछ प्रश्न सो बनाएं गे धन्याओं